नमस्कार, आप देख रहे हैं ghamasan.com। मैं हूं आपके साथ दीक्षा भानप्रिय। पिज्जा में निकली धातु के टुकड़े से शख्स का दांत टूटा, dominos पर लगा 25,622 रुपए का जुर्माना। उपभोक्ता मंच ने dominos pizza को तमिलनाडु के एक शख्स को 25,622 का मुआवजा देने का आदेश दिया है। दरअसल नीलगिरी के आर शंकर ने dominos के पिज्जा में निकली धातुई वस्तु खाने से दांत टूटने का आरोप लगाते हुए 5 लाख का मुआवजा मांगा था। हालांकि मंच ने उन्हें pizza और दांत के इलाज का खर्च ही दिलवाया है।
सावधान हो जाइए, अगर आप भी dominos में pizza खाने जाते हैं या dominos का pizza ऑर्डर करते हैं तो उसमें निकली धातुई नुमा वस्तु से कहीं आपका दांत भी ना टूट जाए। जी हाँ, हम इसलिए ऐसा कह रहे हैं क्योंकि नीलगिरी के आर शंकर नामक व्यक्ति ने dominos से pizza लिया था और उसमें निकली एक धातु नुमा वस्तु के चलते pizza खाते समय वो वस्तु उनके मुंह में चली गई और इसकी वजह से उनका दांत टूट गया। इस बात को लेकर आर शंकर ने उपभोक्ता मंच में dominos pizza के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है और इसी आधार पर उपभोक्ता मंच द्वारा dominos pizza को तमिलनाडु के इस शख्स को 25,622 रुपये का मुआवजा देने के आदेश दिए गए हैं। दांत टूटने पर इस शख्स ने लगभग 5 लाख रुपए के मुआवजे की मांग की थी, लेकिन मंच द्वारा उसे दांत टूट जाने और pizza के खर्च के और दांत के इलाज के लिए 25,622 रुपए का मुआवजा दिलवाया है। अपने आप में ये एक अनोखा मामला है जिसमें pizza में धातु निकल जाने की वजह से dominos को 25,000 रुपए से भी ऊपर का मुआवजा उपभोक्ता को देना पड़ रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.